नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। टॉपिक है अपतटीय सुरक्षा अभ्यास Prasthan. रक्षा मंत्रालय के मुताबिक पूर्वी नौसेना कमान मुख्यालय के तत्वावधान में Krishna Godavari Basin अपतटीय विकास क्षेत्र ODA में अपतटीय सुरक्षा अभ्यास Prasthan आयोजित किया गया। यह अभ्यास हर छह महीने में आयोजित किया जाता है। इस अभ्यास का मकसद भारत की तटीय सुरक्षा में शामिल सभी समुद्री हितधारकों के प्रयासों को एकीकृत करना है तथा तटीय सुरक्षा को मजबूत करना है। यह अभ्यास आंध्र प्रदेश के Kakinada से लगभग 40 नॉटिकल मील दक्षिण में आयोजित किया गया। नौसेना के नेतृत्व में ONGC, RIL, वेदांत जैसे विभिन्न तेल ऑपरेटरों ने इसमें हिस्सा लिया। साथ ही आंध्र प्रदेश मरीन पुलिस, आंध्र प्रदेश मत्स्य पालन विभाग और तटरक्षक बल सहित समुद्री सुरक्षा के क्षेत्र में अन्य हितधारक इस अभ्यास में शामिल हुए। इस अभ्यास के दौरान आतंकवादी घुसपैठ, बम विस्फोट, हताहतों की निकासी, खोज और बचाव, आग, तेल रिसाव और सामूहिक निकासी जैसी चुनौतियों से निपटने के अभ्यास आयोजित किए गए। इस अभ्यास ने समुद्री सुरक्षा से जुड़े सभी हितधारकों को पूर्वी तटीय विकास क्षेत्र में ही विभिन्न चुनौतियों से निपटने के लिए समन्वित तरीके से काम करने का एक वास्तविक अवसर प्रदान किया है। साथ ही उनकी तैयारियों को परखने का भी एक मौका प्रदान किया। इससे पहले भारतीय नौसेना की पश्चिमी कमान द्वारा जनवरी 2022 में समुद्री सुरक्षा को मजबूती प्रदान करने के लिए पश्चिमी लहर XPL 2022 का भी आयोजन किया गया था। नौसेना को कुल चार कमानों में विभाजित किया गया है। ये हैं पूर्वी नौसेना कमान, पश्चिमी नौसेना कमान, दक्षिणी नौसेना कमान और अंडमान एवं निकोबार कमान।